इस तस्वीरों में आप देख पाएंगे कि बच्चे किस तरह से पानी ले जाते हुए नजर आ रहे हैं। जितना वजन इन बच्चों का नहीं होगा, उससे ज्यादा वजन का पानी का डिब्बा ये बच्चे लेकर जा रहे हैं। अब यह समझ के परे है कि बच्चों को स्कूल में पढ़ाया जाता है या उन्हें मजदूरी करने की ट्रेनिंग दी जाती है। सूचना लगने पर।
एमपी के सरकारी अस्पताल का हाल बेहाल। मरीज के बेड पर कुत्ता फरमा रहा आराम। सवालों के घेरे में स्वास्थ्य विभाग। कह।
Madhya Pradesh पिछले कुछ दिनों से न्यूज में बना हुआ है। इस बार घटना है रीवा ज़िले की और साथ ही रतलाम की। रीवा में हुआ क्या कि गंगे विधान विकास खंड में वहाँ का स्कूल है। स्कूल में क्या हुआ कि प्राथमिक विद्यालय के जो बच्चे हैं स्कूल पढ़ने आए, लेकिन प्राचार्य के द्वारा उन्हें पानी भरने के लिए एक बहुत बड़ा कंटेनर दे दिया और वो तीन बच्चे पानी लेकर जा रहे थे। अगर हम उस कंटेनर का वज़न देखें तो तीनों बच्चों के वज़न के बराबर उस कंटेनर का वज़न निकलेगा। और वहीं दूसरी अगर हम देखें, दूसरी जो घटना है वो है रतलाम की। रतलाम में क्या हुआ कि जो हॉस्पिटल है, हॉस्पिटल में जो बेड है उन पर मरीजों को लेटना चाहिए था, लेकिन स्थिति ऐसी है कि वहाँ पर आवारा कुत्ते बेड पर लेट रहे हैं। तो इन दोनों घटनाओं से अगर हम देखें तो Madhya Pradesh की जो शिक्षा और हेल्थ की जो व्यवस्थाएं हैं आपको देखने को मिल जाएंगी। ना केवल ये दो घटनाएं हैं बल्कि ऐसी और भी जगह आपको देखने को मिल जाएगी Madhya Pradesh में, जहाँ पर बच्चों से शिक्षकों के द्वारा मजदूरी कराई जाती है और साथ ही जो हेल्थ का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वहाँ पर आपको मरीजों की जगह आपको इस तरीके से आवारा जानवर आपको बेड पर देखने को मिल जाएंगे। वहीं अगर हम बात करें जो स्कूल की घटना है उसको हालांकि जिला शिक्षा अधिकारी ने अपने संज्ञान में लिया है, देखते हैं आगे क्या होता है। मोर इन्फॉर्मेटिव और साथ ही ऐसे ही इंटरेस्टिंग वायरल वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए।